हेलो दोस्तों, आज जाएंगे अगर आप redmi का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और आपका अपडेट आने के बाद download अपडेट का प्रॉब्लम हो रहा है तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं सॉल्व कर दूंगा। देखिए अगर download अपडेट, देखिए retrieving info अगर दिखा रहा है, अगर अपडेट देने के बाद retrieving info दिखा रहा है तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं सॉल्व कर दूंगा। देखिए यहाँ पे डाउनलोडिंग देखिए जीरो जीरो के बी, मतलब डाउनलोडिंग दिखा रहा है लेकिन download हो नहीं रहा है। तो इस वीडियो में इस प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो कुछ स्टेप आपको फॉलो करना पड़ेगा। देखिए मैं यहाँ से पहले download को क्लिक करके स्टॉप कर दूंगा download को, फिर बैक आऊँगा। बैक आने के बाद देखिए यहाँ पे और एक बार बैक आऊँगा। बैक आने के बाद यहाँ पे सिस्टम ऐप अपडेटर है। पहले देखना है आपका नेट स्पीड ठीक है कि नहीं। मैं एक ऐप को अपडेट करके दिखता हूँ। कोई भी आप, आप ऐप को अपडेट करके आपको देखना है। देखिए ये अपडेट हो रहा है, मतलब मेरा नेट स्पीड ठीक है, नेट स्पीड का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको कोई ऐप खोल लेना है। देखिए मेरा ये भी ये अपडेट हो गया, मतलब मेरा नेट स्पीड ठीक है। मैं एक ऐप खोल के दिखाता हूँ आपको कि मेरा नेट सही है कि नहीं। मैं देख लेता हूँ मेरा नेट सही है कि नहीं। मैं यूट्यूब यूट्यूब खोल के खोल के देखता हूँ। देखिए मेरा यूट्यूब ठीक ठाक चल रहा है, मतलब मेरा नेट सही है। अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर से सेटिंग्स ऑप्शन में जाना है। बैक आने के बाद मैं सेटिंग्स ऑप्शन में जाऊँगा। सेटिंग्स में जाने के बाद सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में आपको जाना है। अबाउट फ़ोन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको अपडेट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ऊपर थ्री डॉट्स है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग्स ऑप्शन में जाना है, download ऑटोमेटिकली ऑफ कर देना है, downloading using mobile data off करना है और इंस्टॉल ऑटोमेटिकली नाइट डेटा ये भी आपको ऑफ करना है। ऑफ करके बैक आ जाना है। बैक आने के बाद देखिए बैक आने के बाद आपको यहाँ से ऐप्स ढूंढ लेना है। ऐप्स पे जाना है। जाने के बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपडेट लिख के सर्च करना है। मैं अपडेट लिख के सर्च कर देता हूँ। अपडेट लिख के सर्च करने के बाद ऐसा ऑप्शन आएगा। पहले जो है डायनामिक System update, इस पर क्लिक करना है। क्लियर डेटा कर देना है, पहले क्लियर कैचे करना है, फिर से क्लियर ऑल डेटा कर देना है। बैक आना है। बैक आने के बाद डायनेक डायनामिक System update, इस पर क्लिक करना है। इस पर भी क्लियर ऑल डेटा कर देना है। System up updater, clear all data, पहले क्लियर कैचे करना है, फिर क्लियर डिलीट ऑल डेटा कर देना है। अब अपडेटर पे जाना है, clear cache, clear all data करने के बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आना आने के बाद download ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको।
Download पे क्लिक क्लिक करने के बाद देखिए आपको दो ऑप्शन मिलेगा। देखिए download फर्स्ट जो है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फर्स्ट जो है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्लियर डेटा कर देना है। पहले क्लियर कैसे करना है, फिर क्लियर ऑल डेटा करना है। बैक आना है। सेकंड जो download है उस पर क्लिक करना है। फिर से क्लियर कैचे और क्लियर डिलीट ऑल डेटा कर देना है। बैक आना है। यहाँ से बैक आपको जाना है। बैक आने के बाद देखिए बैक आने के बाद आपको फिर से सेटिंग्स ऑप्शन में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाना है। उसके बाद इसको नो कर आ, आपको नो कर देना है। नो करने के बाद download अपडेट पे क्लिक करना है। इस पर download दिखा रहा है। Download पे क्लिक करने के बाद टर्न ऑन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए mobile download using mobile data, इसको आपको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करने के बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद देखिए ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया। देखिए 1.1 MB स्पीड है, डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया। आप भी बहुत इजीली ऐसे आप ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बहुत इजी प्रोसेस है इस प्रोसेस को फॉलो करके। तो देखिए डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया, वन परसेंट हो गया। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक Like ज़रूर करना, ऐसा और वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को बजा देना। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहना, अच्छा रहना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।